तो जय हिंद सभी साथियों को। तो आप सभी लोगों का स्वागत है आपके अपने परिवार super coaching railway by Testbook पर। तो गोल्डन ट्रिक का आगाज शुरू हो चुका था। कहते हैं ना, द्वंद कहां तक पाला जाए, युद्ध कहां तक टाला जाए, तू भी है राणा का वंशज, फेंक जहां तक भाला जाए, दोनों तरफ लिखा हो चंदन भैया, अब मार्केट में सिक्का केवल वही उछाला जाए। ठीक है, तो चलिए भैया आप लोगों को स्टार्ट करते हैं आज का ये सेशन, जिसमें आप शानदार क्वेश्चन देखेंगे अल्फाबेट पार्ट टू का ट्रिक सेशन। वन, वन कैसा लगा था कमेंट करके जरूर बताना यार, क्योंकि मेहनत करते हैं ना यार दिल से, बहुत मेहनत करते हैं दिल से, तो वन वाला कमेंट करके बताना कि कैसा लगा। अब ये पार्ट टू सेशन जो है ये भी एकदम शानदार है। अब पार्ट टू सेशन क्या है समझिएगा, पहले क्वेश्चन की भावनाओं को देखिए। लिखा हुआ है क्वेश्चन में, थोड़ा सा ध्यान से क्वेश्चन को पढ़िएगा। इसमें लिखा हुआ है कि अंग्रेजी वर्णमाला में यदि द्वितीय अर्धांश के अक्षरों को विपरीत क्रम में लिख दिया जाए, यानी कि जो आपका लेटर है वो सेकंड हाफ, देखिए ए से लेके एम तक तो आपका फर्स्ट हाफ होता है, ये वाली बात आप जानते हैं, और सेकंड हाफ आपका एन से शुरू होता है, N O P Q R S T U V W X Y Z. तो ये जो लेटर है इसने ना अपोजिट करके लिखा है, अभी तक यहां तक कोई दिक्कत नहीं होती थी। तो देखिए कह रहा है बाएं से आठवें अक्षर, तो बाएं से कौन से अक्षर, आठवें अक्षर, आ, के दाएं बच्चे कौन सा आठवां, तो यानी कि बाएं से भी लेफ्ट और राइट से भी एट, तो आपका बच्चे कितना हो गया आठ आठ सोलह, क्योंकि आपका ये जुड़ जाएगा। तो लेफ्ट से बच्चे आपको कौन सा लेटर गिनना है, सोलहवां लेटर आपको गिनना है। तो सोलहवां लेटर जैसे आपको पता है कि एम तक तो तेरह लेटर होगा, अब चौदहवां लेटर ये पंद्रहवां सोलहवां, तो आपका आंसर क्या आ रहा है बच्चे यहां पर एक्स। लेकिन आप लोग यहां पर पी आंसर मत लगा देना भाई, क्योंकि इसने क्या किया है सेकंड लेटर को रिवर्स करके लिखा है। अब आप कहेंगे क्या चंदन भैया हमें अब हर बार यही करना पड़ेगा क्या, हमें लिखना पड़ेगा क्या? तो हम आपसे ये कहेंगे कि मेरे भाई इसको लिखने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है, बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। अरे हम हैं तो क्या गम है, ठीक है। तो ये नहीं लिखना है आपको, मेरी गोल्डन ट्रिक अप्लाई करनी है। अगर समझ लीजिए पहले गोल्डन ट्रिक है क्या, ये सेकंड हाफ की गोल्डन ट्रिक है, यानी कि जब सेकंड हाफ के लेटर को रिवर्स करके लिखा जाएगा, वैल्यू का मान तेरह से ज्यादा है। फर्स्ट वाली में क्या था, ट्रिक थी कि तेरह से कम आए, यहां तेरह से ज्यादा, क्योंकि तेरह से ज्यादा ही तो सेकंड हाफ होगा। तो आप वहां पर कितना घटाकर आंसर निकालेंगे मेरे भाई, अब आप चालीस घटाकर आंसर निकालेंगे। और सेकंड हाफ का मतलब देख लीजिए होता है एन से लेके जेड तक रिवर्स, ठीक है। अब आप समझिए वैल्यू का मान तेरह से ज्यादा आएगा तो कितना घटाएंगे चालीस, वैल्यू का मान तेरह से ज्यादा आएगा तो कितना घटाएंगे चालीस। यहां पर आपका मान कितना आ रहा है, तेरह से ज्यादा है, भाई सोलह आ रहा है ना जी। तो आप यहां पर क्या करेंगे, इसमें चालीस माइनस करेंगे तो कितना आएगा, चौबीस आएगा ना जी। अगर सोलह में से चालीस माइनस करेंगे तो आपका कितना आएगा, चौबीस आएगा। तो अब आप बताओ लेफ्ट से चौबीस लेटर कौन सा होता है जी, एक्स होता है। आ गया मजा। यानी कि अगर सेकंड हाफ का केस है और वैल्यू तेरह से ज्यादा है तो चालीस आपको माइनस करना है। आप कमेंट करके बताओ समझ में आया ना।
जल्दी बताओ, कमेंट करके बताओ, समझ में आया ना सभी लोगों को कि सर अगर वैल्यू तेरह से ज्यादा होती, क्योंकि सेकंड हाफ तो तेरह से ज्यादा ही आएगी वैल्यू, तो बस चालीस माइनस करके आंसर निकाल लेना है। कमेंट करके बताओ, समझ में आया ना? ये क्वेश्चन जब एग्जाम में आएगा तो जल्दी से करना है। लो मेरे भाई, सेकंड नंबर का क्वेश्चन है, अब मुझे चाहिए स्पीड से आंसर सभी लोगों का। चलो बताओ जल्दी से। कह रहा है अंग्रेजी वर्णमाला में यदि द्वितीय अर्धांश के अक्षरों को विपरीत क्रम में लिखा जाए तो बाएं से बारहवें, बाएं से बारहवें के दायां दसवां, ठीक है। अंग्रेजी वाले भैया ये रखे, अंग्रेजी वाले को मैं, मैं, मैं बड़ी कोशिश करता हूं अंग्रेजी वालों को मनाने की, क्योंकि नाराज वही हो जाते हैं, है ना। तो देखो बच्चे, ये लेफ्ट से कितना हो गया बाईस। अब एक बात बताओ ईमानदारी से, क्या ये वैल्यू तेरह से ज्यादा है? क्योंकि सेकंड हाफ का केस चल रहा है, सेकंड हाफ का केस चल रहा है, वैल्यू तेरह से ज्यादा है। क्या अपनी गोल्डन ट्रिक यहां लगा दिया जाए? कितना माइनस करेंगे? चालीस। कितना आ जाएगा मेरे भाई? अट्ठारह। अब आप बताओ लेफ्ट से अट्ठारहवां लेटर किसका होता है? कमेंट करके बताओ लेफ्ट से अट्ठारहवां लेटर किसका होता है। हर एक बच्चे का कमेंट सेक्शन में कमेंट होना चाहिए कि भैया जी अट्ठारह होता है। खत्म, टाटा बाय बाय, फिनिश, गया। क्या बात लगता है समझ में? लो अगला सवाल है बच्चे, अगर कमेंट सेक्शन में सभी लोग कमेंट करके बता दें तो अलग मजा आ जाए। जल्दी से बता दो सभी लोग, तूफान मचना चाहिए कमेंट में, कमेंट में ना बस मुझे तूफान मचना चाहिए मेरे भाइयों का। कह रहा है अंग्रेजी वर्णमाला में द्वितीय अर्धांश, ठीक है, सेकंड हाफ का केस है, तो बाएं से दसवें अक्षर के दायां बचे तेईसवां अक्षर, तेरहवां अक्षर, तो मेरे भाई लेफ्ट राइट जुड़ जाएगा तो ये कितना हो जाएगा? तेईस हो जाएगा ना। अरे बोल दो हाँ या ना, है ना मेरे भाई। जनाब ये तो तेरह से ज्यादा है, चालीस माइनस करेंगे ना तो सत्रह आएगा। लेफ्ट से सत्रहवां लेटर किसका होता है? क्यू। यानी कि सवाल देख नहीं रहे हो और आंसर लग रहा है। ये होती है गोल्डन ट्रिक, ये होता है गोल्डन ट्रिक का जादू कि अल्फाबेट पढ़ने की जरूरत नहीं है हमको, सीधा आंसर। अब इस सवाल का आंसर मेरा भाई अगर स्पीड से दे दे तो क्या कहने हैं मेरे भाई के। कह रहा है अंग्रेजी वर्णमाला में यदि द्वितीय अर्धांश के अक्षरों को विपरीत, सेकंड हाफ का केस है, बाएं से छठे, बाएं से छठे और राइट से भी छठे। बड़ा प्यारा सवाल है मेरे भाई। अब यहां पर आप लेफ्ट से बारह करोगे, अब अगर तुम में से किसी ने यहां पे चालीस माइनस किया तो एनटीपीसी क्या तुम लोगों को रेलवे पे फावड़े चलाने की भी तुम लोगों को मौका नहीं मिलेगा, ठीक है। तो ये भैया आप इसमें चालीस माइनस मत करिएगा, क्योंकि ये तो वैल्यू आपकी तेरह से कम है, तो तेरह से कम है तो लेफ्ट से बारहवां लेटर किसका होता है? एल का होता है, यही इसका आंसर होगा। चालीस माइनस मत करना क्योंकि ये आपका ना फर्स्ट हाफ में वैल्यू है। समझ में आया? कमेंट करके बता दो, थोड़ा सा कमेंट करके बताओ समझ में आया कि नहीं आया, हाँ या ना। जल्दी से स्पीड, थोड़ा सा स्पीड से आंसर देना स्टार्ट करिएगा। अगला सवाल आपका क्वेश्चन नंबर छठा, देखो बच्चे तूफान मचना चाहिए। अंग्रेजी वर्णमाला में यदि द्वितीय अर्धांश के अक्षरों को विपरीत क्रम में लिख दिया जाए, लिख दिया मेरे भाई, तो बाएं से ग्यारहवें के दायां सोलहवां, बाएं से ग्यारहवें के दायां छठा, छठा दिया है ना, छठा छठा। चलो सभी लोग आंसर बता दो जल्दी से।
हम्म चले भैया, है ना, वाह वाह मेरे भाई गजब। तो बच्चे ग्यारह छह कितना हो जाएगा, सत्रह, तो लेफ्ट से सत्रहवां आंसर ही तो आपको बताना है। तो जनाब ये तो वैल्यू तेरह से ज्यादा है, सेकंड हाफ का केस चल रहा है, वैल्यू तेरह से ज्यादा है, तो कितना माइनस करेंगे, चालीस माइनस करेंगे, कितना आ जाएगा, तेईस। अब बताओ लेफ्ट से तेईस लेटर किसका होता है, डब्ल्यू का, है ना शानदार ट्रिक। अगर वैल्यू तेरह से ज्यादा आए तो चालीस माइनस करेंगे और तेरह से कम आए छोड़ देना, क्योंकि कोई चेंजेस नहीं है। ये लो मेरे भाई अगला सातवां नंबर सवाल, धीरे धनाधन प्रैक्टिस है बच्चे आप लोगों की। अंग्रेजी वर्णमाला में द्वितीय अर्धांश के अक्षरों विपरीत क्रम में दिखा तो बाएं से दसवें के, देखो बच्चे बाएं से दसवें के दायां नवा, यही तो दिया है। अरे लेफ्ट राइट जुड़ जाएगा, उन्नीस हो जाएगा। अच्छा अब यहां पर चालीस माइनस करेंगे कितना आएगा, इक्कीस, और लेफ्ट से इक्कीस लेटर कौन सा होता है, यू। यानी कि एग्जामिनर आपको क्वेश्चन दे उससे पहले आपका जवाब आना चाहिए। एक बार कमेंट करके बताओ, अगर ट्रिक अच्छी लग रही है तो दिल का इमोजी बनाओ या फिर अपने भैया के लिए एक शब्द लिख दो। क्या समझ में आ रहा है ना सभी लोगों को? ट्रिक समझ में आई ना सेकंड हाफ केस की? जिस ट्रिक को समझने के लिए आप पूरी दुनिया में हर जगह घूमते हो, सेकंड में सवाल हो रहा है ना। चलो अगला सवाल बच्चे आप लोगों का रैपिड फायर। अब रैपिड फायर के तरीके से मैं आपसे कुछ सवाल दूंगा, जवाब इतना तेज होना चाहिए ना कि कमेंट सेक्शन भी घबरा जाए कि आखिर चल क्या रहा है, ठीक है। चलो पहला आपका सवाल है, वही सेकंड हाफ का ही केस है, बात समझिएगा, सेकंड हाफ रिवर्स का ही केस है, ठीक है, सेकंड रिवर्स हाफ का ही। पहला सवाल यह है, लेफ्ट से नाइन, राइट से आपका दिया है मैंने आप लोगों को बारह, ठीक है। चलिए दूसरा सवाल है, लेफ्ट से फाइव, राइट से सिक्स, ठीक है। और तीसरा सवाल दे रहा हूं, लेफ्ट से टेन और राइट से बच्चे आपका फोर्टीन। चलो अगला सवाल, अब मेरे भाइयों का पहला सवाल मैं चाहता हूं, सेकंड हाफ का केस है, आंसर बस मुझे स्पीड से चाहिए। चलो मात्र तीस सेकंड का समय दूंगा बस, क्योंकि देखो रैपिड फायर है तो तीस सेकंड मेरे हिसाब से बहुत है तीन क्वेश्चन के लिए, ठीक है। चलो एक दो तीन, बहुत बढ़िया, मजा आ गया। मतलब मतलब जिस तरीके से मेरा भाई आंसर दे रहा है ना, तो लग रहा है कि भाई मजा आ गया। कहते हैं ना कि मेरे भाई को सिर्फ एक सहारे की जरूरत है, तो बिल्कुल Railway Testbook पर चंदन भैया आपको सहारा देने के लिए खड़ा है। दोपहर में डेढ़ बजे भी क्लास होती है, आके देख लेना, और शाम को छह बजे, ये दो टाइम तुमको दिया है मैंने। और आपकी reasoning में चालीस में से चालीस नंबर अगर ना दिलवा दें, या जितने भी आप क्वेश्चन चाहते हो, जितने नंबर आपके फुल मार्क्स आपके ना आए तो बताइएगा। देखो बच्चे नौ और ग्यारह बच्चे कितना हो गया आपको पता है इक्कीस होता है, क्योंकि बारह और नौ कितना हो गया इक्कीस हो गया, लेफ्ट राइट जुड़ जाएगा। तेरह से ज्यादा है बच्चे, चालीस माइनस करेंगे कितना आएगा उन्नीस, लेफ्ट से उन्नीसवां लेटर कौन सा होता है एस। खत्म कहानी, सवाल का जवाब। ये लेफ्ट राइट प्लस होगा, छह पांच ग्यारह हो जाएगा, और हमें पता है कि ग्यारहवां लेटर बच्चे किसका होता है के का। ये माइनस नहीं करेंगे चालीस, क्योंकि ये आपके फर्स्ट हाफ में ही केस में वैल्यू है, ये वैल्यू फर्स्ट हाफ की है। अब लेफ्ट और राइट जुड़ जाएगा बच्चे, ये कितना हो जाएगा आपका चौबीस। इसमें बच्चे चालीस माइनस करेंगे कितना आएगा? सोलह। और लेफ्ट से सोलहवां लेटर किसका होता है? पी का। उम्मीद है आंसर मैच कर लो, अगर सेटिस्फेक्शन मिले तो एक लाइक भी कर दो यार, एक लाइक भी तो हो सकता है ना अगर समस्या हल हुई है तो। ठीक है, अब चलते हैं अगले वाले सवाल पे। अब चलते हैं ये वाला सवाल। देखो बच्चे, ये कॉन्सेप्ट थोड़ा सा अजीब है और गरीबो है, समझना बड़ा सेकंड मोड़ आएंगे सवाल इसको भी। आपको पता है ना अल्फाबेट ऐसे लिखे होते हैं, कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बोलो भैया अल्फाबेट की प्लेस वैल्यू खाली याद कर लेना, बस खत्म कहानी, बाकी मेरे पे छोड़ दो, बाकी मैं हूं ना भाई। ठीक है, अल्फाबेट ऐसे लिखा होता है। ठीक है, अब क्या कह रहा है, बाएं से आठवें अक्षर, तो बाएं से आठवां अक्षर बच्चे कौन सा होता है आपका? तो बाएं से आठवां अक्षर बच्चे आपका एच होता है, क्लियर है। और बाएं से बच्चे इक्कीसवां अक्षर, तो बाएं से इक्कीसवां अक्षर बच्चे आपका कौन सा होता है? यू होता है। तो बाएं से आठवां एच होता है, बाएं से इक्कीसवां यू होता है। अब इनके बीच में कितने अक्षर हैं? बीच में कितने अक्षर हैं? अंग्रेजी में पढ़ लो, how many letter are between left from eight and left from twenty one. अब ये करेंगे क्या, गिनते हैं, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस ग्यारह बारह, यानी कि कितने अक्षर हैं बच्चे बीच में? बारह। आंसर आ जाएगा बारह। लेकिन यार मजा नहीं आया भैया, अगर आपसे पढ़े गोल्डन ट्रिक, अगर हम आप गोल्डन ट्रिक के शहंशाह कहलाते हो और गोल्डन ट्रिक अगर हमें इस तरीके से सवाल को बताए तो मैं मजा नहीं आएगा। आ जाओ, मैं कह रहा हूं इसको हटा दो, हटा दो यार, हटा दो नजरों से। गोल्डन ट्रिक मेरी ये लिखी है। अगर तुम्हें डायरेक्शन जब समान दे, ये बात समझिएगा, समान का मतलब या तो लेफ्ट लेफ्ट या फिर राइट राइट, उम्मीद देखेगा समझिएगा, या तो लेफ्ट लेफ्ट या राइट राइट दिया हो तभी ये गोल्डन ट्रिक लगाइएगा। गोल्डन ट्रिक क्या है बच्चे? Bigger minus smaller minus one. नहीं समझ में आया? छोटा मान बड़ा मान छोटा मान माइनस वन, बड़ा मान माइनस छोटा मान माइनस वन, बड़ा मान माइनस छोटा मान माइनस वन। नहीं समझ में आया ना? नहीं आया ना? अब क्वेश्चन पे आओ ना पहले। बड़ा मान इसमें से कितना है? इक्कीस। बोलो हाँ या ना? बड़ा मान ये है ना इक्कीस, छोटा मान कितना है इसमें आठ और माइनस का वन, तो इक्कीस में से कितना घटा दोगे बच्चे इसमें से आप? तो इक्कीस में से आप कितना घटा दोगे? नौ, और इक्कीस में से नौ घटाओगे कितना आएगा? अरे बोल दो, अरे वही ना आएगा जो अभी निकाले थे, खत्म। बड़ा मान जो दिया होगा या छोटा मान जो दिया होगा माइनस का वन करेंगे। एक बार कमेंट करके बताओ समझ में आया? थोड़ा सा सवाल की प्रैक्टिस कर लिया ना तो कॉन्फिडेंस अलग आ जाएगा। देखो बच्चे ये रहा सवाल। दूसरा सवाल है बच्चे क्या कह रहा है, अंग्रेजी वर्णमाला में बाएं से आठवें अक्षर और बाएं से इक्कीसवें अक्षर, ये तो सेम ही सेम हो गया है ना, ये तो सेम ही सेम हो गया। ये क्वेश्चन पे आ जाओ। अच्छा चलो ये तो सेम ही सेम क्वेश्चन हो गया, थोड़ी वैल्यू चेंज कर लेता हूं मैं आपको। बाएं से आठवें अक्षर और बाएं से यहां पर कर लेते हैं बच्चे हम लोग अट्ठारहवें अक्षर, ठीक है। यहां पर बच्चे बाएं से आठवें अक्षर और बाएं से बच्चे यहां पर हम कौन सा कर लें, अट्ठारहवें अक्षर के मध्य कितने अक्षर होंगे। चलो जल्दी से स्पीड एकदम, स्पीड से एकदम कमेंट कि बाएं से आठवें और बाएं से अट्ठारहवें, तो भैया बड़ा मान छोटा मान माइनस वन, अट्ठारह में से कितने घटा दें भैया? अरे नौ घटा देंगे ना भैया, तो कितना बचेगा? नौ ही तो बचेगा, नौ अक्षर होंगे बीच में, खत्म सवाल। बोलो हाँ या ना?
कमेंट करके बोलो अगर समझ में आया हो ईमानदारी से तो, ठीक है, समझ में आया एक बार कमेंट करके बोलो। चलो एक सवाल और करते हैं, बाएं से यहां से कर लेते हैं, बाएं से ग्यारहवें अक्षर और बाएं से इक्कीसवें अक्षर, जल्दी बताओ। बाएं से ग्यारहवें अक्षर और बाएं से इक्कीसवें अक्षर के मध्य कितने अक्षर होंगे, कमेंट करके बताओ जल्दी से। कमेंट एकदम आप लोगों का होते रहना चाहिए और कमेंट रुकना नहीं चाहिए भाई, कमेंट रुक रहा है मेरे भाई, ऐसे नहीं मजा नहीं आएगा। बाएं से इक्कीसवें अक्षर, बाएं से तो बड़ा मान माइनस छोटा मान माइनस वन, तो इक्कीस में से कितने घटा दूं, बारह, तो बच्चे कितना बचेगा, ये आठ और ये कि नौ। ये लो मेरे भाई आंसर, सुपर। बात समझ में आ गई? कमेंट करके बताओ ईमानदारी से, जल्दी से बताना अगर समझ में आया हो तो बच्चे मजा आया हो तो, ठीक है। चलो यहां पे आंसर बताओ, बाएं से यहां पे कर लो, बाएं से छठे अक्षर और बाएं से इक्कीसवें अक्षर, बाएं से छठे अक्षर और बाएं से इक्कीसवें अक्षर के मध्य कितने अक्षर होंगे, जल्दी बताओ। कुछ भी सवाल पूछे उड़ा दोगे यार, उड़ा दोगे। बड़ा मान माइनस छोटा मान माइनस वन, तो बच्चे 21 में से कितना जाएगा, सात। बच्चे कितने लेटर आ जाएंगे इसके बीच में, चौदह। खत्म, टाटा बाय बाय फिनिश, खत्म हो जाएगा। खत्म हो गया ना सवाल। बस एक बार कमेंट करके बताओ। अच्छा अब भैया कहेंगे कि भैया अगर राइट से दे दे तो, भैया अगर राइट से दे दे तो, अरे यार जब डायरेक्शन सेम थी तो लेफ्ट लेफ्ट दो या राइट राइट दो, बात तो एक ही है। यानी कि बड़ा मान माइनस छोटा मान माइनस वन, तो बीस में से कितना जाएगा, नौ, बच्चे कितना बचेगा, ग्यारह। खत्म। लेफ्ट राइट लेफ्ट हो या राइट राइट हो, कुछ भी हो, सवाल हो जाएगा खत्म। अब आते हैं अपने रैपिड फायर पे, तैयार हो? तीन क्वेश्चन दूंगा, सवाल एकदम स्पीड से आना चाहिए, ठीक है। तीन सवाल दूंगा, वही मिडिल वाला है, बीच में कितने अक्षर होंगे, ठीक है, याद समझिएगा, बीच में कितने अक्षर होंगे। पहला सवाल, लेफ्ट से थ्री, लेफ्ट से नाइनटीन, लेफ्ट से फोर, लेफ्ट से पंद्रह, राइट से टेन, राइट से ट्वेंटी फाइव। चलो बता दो जल्दी से, बस मैं चाहता हूं ना सभी का आंसर स्पीड से आए। तो बच्चे देखो बड़ा आराम से, बड़ा मान माइनस छोटा मान माइनस वन, तो बच्चे उन्नीस में से कितने जाएंगे, चार। तो बच्चे इस सवाल का आंसर सभी लोगों का पंद्रह आ रहा है कि नहीं आ रहा, कमेंट करके बताओ। सिंपल भाई, बड़ा वैल्यू छोटी वैल्यू माइनस माइनस में वन, माइनस माइनस प्लस होता है तो आप जानते ही हो ना, माइनस माइनस ये प्लस होता है, माइनस माइनस प्लस होता है। जैसे इसमें देख लो मेरे भाई, बड़ा मान माइनस छोटा मान माइनस वन, यानी कि पंद्रह में से पांच घटाना है। लो मेरे भाई का आंसर बोर्ड पे अगर दस ना आए तो क्या कहने हैं, आ गया ना सवाल। अरे बोलो हाँ या ना। देखो मेरे भाई, बड़ा मान माइनस छोटा मान माइनस वन, तो पच्चीस में से कितना जाएगा बच्चे, ग्यारह, तो पांच में से एक गया तो चार, दो में से एक गया तो एक, यानी कि बच्चे इसका आंसर आ जाएगा चौदह, क्योंकि राइट राइट हो या लेफ्ट लेफ्ट हो, डायरेक्शन तो सेम है ना। खत्म सवाल।
अब बताओ मजा आया कि नहीं मजा आया, एक बार ईमानदारी से बताना। और एक सवाल तुम्हारे होमवर्क के लिए भी तो दे दें, अरे मेरे भाई होमवर्क के लिए दे दे रहा हूं, बस ये कमेंट करना है गोल्डन पार्ट फोर, ये भी आना चाहिए। और एक सवाल है, लेफ्ट से पांचवें लेटर और लेफ्ट से पच्चीसवें लेटर के मध्य कितने अक्षर होंगे, मध्य कितने अक्षर, कमेंट करके बता देना होमवर्क में कितने अक्षर, मध्य कितने अक्षर। अपना नाम जरूर लिखना यार मेरे भाई, कौन कौन गोल्डन ट्रिक को समझ रहा है या कौन कौन गोल्डन ट्रिक को ज्वाइन करता है, अपना नाम तो लिख के बता देना यार, नाम लिख के जरूर बता देना। बाकी ऐसी गोल्डन ट्रिक आपको मिलती रहेंगी, उम्मीद करता हूं आपको गोल्डन ट्रिक शानदार लगेगी। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए लव you. वीडियो को लाइक शेयर जरूर कीजिएगा। Thank you so much.